आपकी अपनी नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope सब बढ़िया हैं, मस्त हैं। UP Scholarship 2023-24 नई अपडेट आ चुकी है। साथ ही छात्रों का सवाल भी काफी ज्यादा है कि सर UP Scholarship में जो स्टेटस में लगातार अलग-अलग समस्याएं हैं वो कब तक खत्म होंगी। उसके साथ-साथ कुछ और भी प्रॉब्लम्स हैं कि जैसे कि लास्ट डेट क्या है वेरीफाई होने का, हमारा फॉर्म कब वेरीफाई होगा, और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट कि भैया पैसा कब तक आएगा, एट the end पैसा जो छात्रवृत्ति की धनराशि है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो वो कब तक आएगी, इसके बारे में बात करने वाला हूँ। वीडियो को टिल एंड तक वॉच देख करना। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो या पहली बार वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि जितने बच्चे वीडियो को देख रहे हो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करो, क्योंकि आप लोगों की तरफ से सपोर्ट मुझे नजर नहीं आ रहा है। और ट्वीट मैंने ऑलरेडी कर रखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वीडियो को पूरा देखने के बाद जाके ट्विटर पे ट्वीट भी कर देना। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी देते हैं। तो सबसे पहला सवाल जो है कि वेरीफाई होने का लास्ट डेट क्या है, तो पहला डेट जो है उसको आप जान लो कि वो है 26 फरवरी 2024। इसके बाद दूसरा डेट है 12 मार्च 2024। अब आप लोग सोच रहे हो कि ये दो डेट क्यों, मतलब क्या अलग-अलग डेट में वेरिफिकेशन का काम होगा? बिल्कुल। सबसे पहले वे छात्र जिनके फॉर्म में करेक्शन की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक सही हो जाएगा, उन छात्रों का फॉर्म 26 फरवरी तक सही कर दिया जाएगा, स्वतः ही डीडब्ल्यू के द्वारा एनआईसी से डाटा ले देके। समझ गए। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो बच्चे करेक्शन किए हैं, जिनके फॉर्म में वाकई में करेक्शन की ज़रूरत थी यानी कि त्रुटि थी, तो उन बच्चों के लिए 12 मार्च तक वेरिफिकेशन किया जाएगा। यानी कि ज़रूरी नहीं कि 12 मार्च को ही वेरिफिकेशन होगा, उसके पहले कभी भी आपके फॉर्म को वेरीफाई किया जा सकता है, जिस भी क्रम में फॉर्म आपका डीडब्ल्यू ऑफिस पहुंचेगा। समझ गए, ये सारा कुछ सीक्वेंसिंग का गेम है। दूसरा कि फ्रेश रिन्यूअल में किनका फॉर्म जल्दी वेरीफाई होगा, तो जनरली ऐसा होता नहीं है जिनका फॉर्म ज़्यादा मतलब टाइम से, अब सपोज मानो 10 बच्चे एक साथ फॉर्म भरे, अब 10 बच्चे में से 4 बच्चों का फॉर्म सब कुछ सही है और जिसमें 2 फ्रेश हैं 2 रिन्यूअल, और वो पहुंच गए डीडब्ल्यू ऑफिस कि भैया सब कुछ सही है, एनआईसी से भी ओके, अब आप इसको वेरीफाई करो, तो वो 2 फॉर्म पहले वेरीफाई हो जाएंगे, तो उसमें फ्रेश और रिन्यूअल का सवाल ही नहीं उठता। समझ गए बात को। जिसका फॉर्म जैसे डीडब्ल्यू ऑफिस पहुंचता है वैसे वैसे उसी क्रम में उसी अंदाज में आपके फॉर्म को डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई किया जाता है। तो फ्रेश रिन्यूअल में देखा जाता है। UP Scholarship का स्टेटस देखना हो या फिर UP Scholarship का करेक्शन करना हो, क्रोम पर C M help dot in type करके सर्च कर देना, डायरेक्टली होम पेज पे चले आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UP Scholarship का स्टेटस दिख रहा है। ये इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा एड्स आएंगे उसको कट करना है। उसके बाद सिंपली कुछ नहीं करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है। आपको कई सारे लिंक्स मिल जाएंगे, pre matric, post matric, post matric other than inter, fresh renewal, जो सा भी आपका फॉर्म है आपको registration number, date of birth, password डाल के कैप्चा डाल के सबमिट करना है और अपना स्टेटस देख लेना है। और अगर आपके स्टेटस में ज़रूरत है तो करेक्शन कर लेना है। समझ गए। तो C M help dot in पे विजिट करके आप करेक्शन scholarship भेजे जाने के टाइम पे कि रिन्यूअल वालों को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है एज कंपेयर टू फ्रेश, मगर फॉर्म वेरिफिकेशन के केस में ऐसा कुछ भी नहीं है। दूसरा सवाल कंप्लीट। तीसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। B A, B S C, B tech, B pharma, ग्यारहवीं बारहवीं समेत कोई सा भी आप कोर्स कर रहे हो, U G, P G, pre matric, post matric के बच्चे हो तो ये जान जाओ कि फरवरी एंड तक आपके लिए क्रूशियल डेट रहने वाला है। और क्या करना है क्या नहीं करना है, अगर इसकी जानकारी आपको हो जाए तो आपको शत प्रतिशत चांस है कि scholarship मिलेगा। और इसकी जानकारी कैसे होगी, सीधा सा एक तरीका है कि आप परेशान रहो, डी डब्ल्यू ऑफिस जाओ, यहाँ जाओ, वहाँ जाओ, कॉलेज जाओ। और दूसरा सबसे आसान तरीका कि Prakash EDUTECH यानी कि आपके भाई के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके ऑल पे क्लिक कर दो, क्योंकि हर एक इन्फॉर्मेशन मैं वीडियो के माध्यम से UP Scholarship के फील्ड की ऑथेंटिक अपडेट्स लगातार प्रोवाइड कर रहा हूं और आगे भी करूंगा। तो आपको दिन भर कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने भाई के वीडियोस को देख लिया, दिन में एक दो जो भी अपलोड किया। समझ गए? करेक्शन की लास्ट डेट क्या है, यानी कि करेक्शन की लास्ट डेट बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, बहुत सवाल आ रहा है। कल इसके रिगार्डिंग मैंने ट्विटर पे ट्वीट किया, मगर छात्रों ने ज़्यादा से ज़्यादा रिट्वीट नहीं किया, जिसका नतीजा निगेटिव ही रहेगा। डी डब्ल्यू ऑफिस से भी निगेटिव रिस्पांस आ रहे हैं डेट बढ़ाए जाने को लेकर। हालांकि उम्मीद है कि तीन दिनों का मौका दिया जा सकता है छात्रों को, जिनसे भी करेक्शन छूटा या फिर जिन्होंने भी करेक्शन नहीं किया है। I hope कि चीज़ें अब आप समझ गए होंगे। बाकी अगर और भी कोई सवाल होता है, जहन में कोई भी डाउट है, तो आप बेहिचक पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। मैं कमेंट्स को रीड करता हूँ, भले रिप्लाई नहीं कर पाऊँ मगर रीड सारे कमेंट्स को करता हूँ। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज कर दो। बाकी मैं कल सोच रहा हूँ लाइव आने का, आपका क्या विचार है? आज आऊँ कल आऊँ, आप लोग कमेंट करके बताना, क्योंकि लाइव सेशन में बच्चों के ज़्यादा से ज़्यादा डाउट्स को कवर अप किया जा सकता है। तो मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। Thanks for watching. जय हिंद।